नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की। तो जैसे कि अपने क्वार्टर वन रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर फिनोलेक्स इंडस्ट्री लिमिटेड का क्वार्टर वन का रिजल्ट कल आया था फ्राइडे के दिन, पर रिजल्ट आया था बाजार बंद होने के बाद। तो आज सैटरडे वीकली ऑफ रहने वाला, कल मंडे, कल संडे रहने वाला, तो वीकली ऑफ रहना। मंडे जब भी ओपन होगा तो फिनोलेक्स पाइप्स के अंदर आपको तेजी होगी या गिरावट होगी, कैसे रहने वाला अगर trading सेशन, इन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए फिनोलेक्स के ऊपर हमने समय समय पर कॉल भी दिया और समय समय पर आपको अपडेशन भी दिए और समय समय पर इस पर टारगेट भी हमारे हिट हुए हैं। तो अभी हम बात करें इसका क्वार्टर वन रिजल्ट के जो रिजल्ट आया इसका फ्राइडे के दिन, तो रिजल्ट कैसा है और आगे trading कैसे रहने वाला है उसके बारे में बात करते हैं। तो मैं आपको कंपनी का ओवरव्यू दे दूँ। कंपनी प्लम्बिंग एंड पाइप्स के अंदर काम करती है, आप देख सकते हैं, और इसका ओवरव्यू हमने डीप एनालाइज करके आपको पहले भी दिया है प्रीवियस कॉल में, आप जाके वहां पे देख चेक कर सकते हैं कंपनी का ओवरव्यू। तो ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए चलते हैं इसके क्वार्टर वन का रिजल्ट का ओवरव्यू करते हैं, फिर आगे trading सेशन कैसे रहने वाला, रहने वाला है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए इसका रिजल्ट आया था बाईस जुलाई दो, बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस को। तो रिजल्ट आया था बाजार बंद होने के बाद, इसका देख सकते हैं आप, ये देखिए इसका जो रिजल्ट आया था वो आया था शाम को सात बज के चालीस मिनट पर आया था, यानी बाजार बंद होने के बाद आया था फ्राइडे के दिन। तो इनकी जो अर्निंग्स आई हैं वो करोड़ में आई हैं। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके समझते हैं इनकी अर्निंग कैसे रही है और आगे trading सेशन कैसे रहने वाला है। देखिए Finolex industry limited NSE BSE दोनों पर रजिस्टर्ड कंपनी। तो आज की डेट में इसका मार्केट कैप है आठ हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ रुपये का। stock पे चल रहा है इसका ट्वेल्व पॉइंट टू का। Stock आर ओ सी इसका चल रहा है ट्वेंटी सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी बासठ रुपये तीन पैसे के। रिटर्न ऑफ इक्विटी अभी तक दिया इसने बाईस पॉइंट टू परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है एक पॉइंट तिरालीस परसेंट के हिसाब से और फेस वैल्यू इसका दो रुपये का है। अब देखिए कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे देने के अनुमान दे रही है। साथ ही साथ जो कंपनी ने अपना healthy dividend, dividend pay out maintain रखा है thirty one point ninety eight percent के हिसाब से। अब देखिए इसके जून क्वार्टर की बात करते हैं तो जून 2022, तो आपको डिस्क्लेमर दे दूं ये डीप एनालाइज नहीं है, ये ओवरव्यू है। जितना भी ओवरव्यू रहता है उसका बिहाफ पे हम आगे trading सेशन रहता है कि तेजी होगी गिरावट, वो आपको एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि आप मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं, आपका ट्रस्ट मेरे प्रति है, तो मैं आपको एनालाइज करके ही ओवरव्यू देता हूँ, ऐसे नहीं देता हूँ। तो देखिए जून 2022, तो इस क्वार्टर में टोटल सेल हुई है एक हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ रुपये की। ऑपरेशन प्रॉफिट आया एक सौ छब्बीस करोड़ रुपये का, नेट प्रॉफिट आया सौ करोड़ रुपये का, अर्निंग पर शेयर आया वन पॉइंट सिक्सटी वन का। आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर जो निकल के आया वो निकल के आया वन पॉइंट सिक्सटी वन परसेंट का। अब लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं मार्च 2022, तो लास्ट क्वार्टर सेल थी एक हज़ार पाँच सौ पचानवे करोड़, वो घट के हुई है एक हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट दो सौ पैंसठ से घट के एक सौ छब्बीस करोड़ हुआ है और नेट प्रॉफिट भी चार सौ चौरानवे से घट के सौ करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी सेवन पॉइंट नाइन्टी सिक्स से घट के वन पॉइंट सिक्सटी वन हुआ है। तो आप देख सकते हैं अच्छी खासा डाउनफॉल दिखाया क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट में। अब ये वाइज कंपेरिजन करते हैं जून दो हज़ार इक्कीस, तो लास्ट ईयर सेल थी नौ सौ छियासठ करोड़, बढ़ के हुई है एक हज़ार एक सौ नब्बे करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट दो सौ दस करोड़ से बढ़ के सीधा एक सौ छब्बीस करोड़ हुआ है। नेट प्रॉफिट भी एक सौ सैंतालीस से घट के सीधा सौ करोड़ हुआ है। अर्निंग पर शेयर भी टू पॉइंट थर्टी सेवन से घट के वन पॉइंट सिक्सटी वन हुआ है। देखिए रिजल्ट तो खराब है, रिजल्ट अच्छे नहीं है, खराब है, चाहे अनुमान लगा दीजिए आप क्वार्टर क्वार्टर वाई, चाहे या क्वार्टर क्वार्टर वाई या ईयर ईयर वाई, तो रिजल्ट खराब है। रिजल्ट का इम्पैक्ट मंडे के दिन देखने को मिलेगा शेयर के अंदर। अब इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो देखिए जून क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग सेम है, बावन पॉइंट सैंतालीस परसेंट सेम है, और साथ ही साथ एफ I की होल्डिंग देखेंगे मार्च क्वार्टर के अंदर फाइव पॉइंट इक्यासी थी, वो घट के हुई है फाइव पॉइंट उनहत्तर हो चुकी है। साथ ही साथ डी I S की भी होल्डिंग देखेंगे नौ पॉइंट उनचास से बढ़ के बढ़ के सीधा नौ पॉइंट बयासी हुई है, यानी कि इस क्वार्टर में एफ I S ने तो अपनी होल्डिंग घटाई है, बट डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। पब्लिक की होल्डिंग इकतीस पॉइंट अड़सठ है और अदर की होल्डिंग चौंतीस सेम है। तो ये कि रिजल्ट तो ख़राब है, रिजल्ट में ख़राब होने के बाद जो इसमें एफ I S ने अपनी होल्डिंग घटाई है और डी I S ने अपनी होल्डिंग घटाई बढ़ाई है, ये थोड़ा सा पॉजिटिव टेरिटरी में जा रहा है, बट रिजल्ट ख़राब है, ज़्यादा ख़राब नहीं है। कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा, फिर ये कर, कंपनी ऑलमोस्ट अपना कर्जा कम कर रही है, कर्जा ख़त्म करने वाली है, ये एक पॉजिटिव साइन है। अब रिजल्ट आने से पहले trading सेशन कैसा होता है वो समझते हैं। देखिए रिजल्ट आने से पहले ये जीरो पॉइंट छत्तीस परसेंट की तेजी के बंद हुआ, ओपन होता है एक सौ चालीस रुपये पचासी पैसे पे, हाई मारा इसने एक सौ इकतालीस रुपये तीस पैसे का, लो मारा इसने एक सौ उनतालीस रुपये दस पैसे का, फिफ्टी टू हाई इसका दो सौ चौवालीस रुपये पचास पैसे का, फिफ्टी टू लो इसका एक सौ पच्चीस रुपये का। पाँच दिन के अंदर बताइए इसने साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखा चुका है। वन मंथ के अंदर जीरो पॉइंट चौरानवे परसेंट की तेजी दिखा चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये अभी तक हमारे को साढ़े पच्चीस परसेंट की गिरावट दिखा चुका है। ईयर टू डेट के अंदर साढ़े बत्तीस परसेंट गिर चुका है, यानी अच्छी खासी गिरावट का सिलसिला इसके अंदर देखने को मिला लास्ट छः महीने के बाद से ही। बट अब देखिए रिजल्ट का इंपैक्ट इसमें देखने को मिलेगा। तो हम चलते हैं चार्ट के अकॉर्डिंग। चार्ट पे एक पूरा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, रिबाउंड होने को तैयार नहीं है शेयर, और यहाँ से और डाउनफॉल देखने को मिलेगा। अभी आपको क्या करना है, देखिए गिरावट को इंडिकेट करो, जो इसमें बेरिश हैमर कैंडल बनी है वो भी गिरावट की तरफ इंडिकेट करेगी, और जो रिजल्ट का इंपैक्ट, रिजल्ट खराब है वो भी और दमखम दिखाएगा तेज गिरावट की तरफ। और देखिए शेयर अपने हंड्रेड डेज, टू हंड्रेड और वन फिफ्टी, अब ट्वेंटी वन डेज एम ए के नीचे भी जाने को तैयार है। तो आपको इसमें करना क्या है, अगर आपके पास है तो इसमें छोटा मोटा लॉस निकल जाइए। अभी इसमें investment का पर, वो नहीं है, क्योंकि देखिए जैसी ये सपोर्ट से नीचे जाएगा तो इसमें और गिरावट देखने को मिलेगी, जल्दी आपको 120 तक के लेवल भी इसमें देखने को मिलेंगे आपको। तो अभी इसमें investment नहीं करना आपको। अगर इसमें शॉर्ट कॉल लेने तो 120 के टारगेट है 120 का, बाकी इसके अंदर स्टॉप लॉस रहने वाला वो रहने वाला है आपका एक सौ बयालीस रुपये का स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं तो बयालीस रुपये के स्टॉप लॉस से। और इसमें जो टारगेट रहने वाला है शॉर्ट सेलिंग के अंदर वो रहने वाला है एक सौ बीस रुपये का। इसमें जल्दी आपको एक सौ बीस तक के टारगेट देखने को मिलेंगे, बट अभी ये investment के पर्पज़ से नहीं है बिल्कुल भी। आप इसे अवॉइड करिए और अपने पोर्टफोलियो में है छोटे मोटे लॉस है तो निकल जाइए। ये एक सौ बीस तक के लेवल इसमें जल्दी देखने को मिलेंगे आपको। आई होप ये वीडियो आपको यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.